तो चलिए दोस्तों, स्वागत है Its chhattisgarh यूट्यूब चैनल के और एक नए वीडियो पे। जी हाँ, चलिए तो आज हो गया है 7 अक्टूबर, जानेंगे आज के छत्तीसगढ़ के प्रमुख बड़ी समाचार। जी हाँ, साथ ही आज हम बताएंगे छत्तीसगढ़ सभी जिलों के ताज़ा बड़ी अपडेट, मुख्य समाचार के साथ साथ ब्रेकिंग न्यूज। साथ ही साथ हम आप लोग को रूबरू कराएंगे छत्तीसगढ़ के तमाम बड़ी खबरों के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो को देखते रहिएगा। और गुजारिश एक ही है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए और घंटी को भी जरूर से बजा के रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर से कर दीजिएगा। तो चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं और आज की पहली बड़ी खबर हम आपको सुनाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आ रही बड़ी खबर। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में 15 अक्टूबर से नहीं खोलेगी स्कूल, अभिभावक की सहमति पर होगा फैसला। जी हाँ, कोरोना संक्रमण के बीच छत्तीसगढ़ में फिलहाल स्कूल नहीं खोले जाएंगे, इसको लेकर सरकार ने स्पष्ट कर दिया है। शिक्षा मंत्री प्रेमसाय सिंह टेकाम ने मंगलवार को कहा कि स्कूल खोलने का फैसला प्रबंधन और पेरेंट्स की सहमति के बाद ही होगा। अभी 15 अक्टूबर से स्कूल खोले जाने को लेकर कोई नई निर्णय नहीं लिया गया है। जी हाँ, हम आपको बता दें, केंद्र सरकार ने अनलॉक 5 के मद्देनजर स्कूल और शैक्षणिक संस्था खोले जाने का अधिकार राज्यों पर छोड़ दिया है। केंद्र की गाइडलाइन के बाद राज्य सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि 15 अक्टूबर से स्कूल नहीं खोले जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम ने यह भी कहा कि स्कूल खोले जाने पर भी ऑनलाइन की जो क्लासेस है वो बंद नहीं होगी। चलिए यार ये खबर है, जी हाँ, छत्तीसगढ़ में 15 अक्टूबर से नहीं खुलेगी स्कूल, अभिभावक की सहमति पर होगा फैसला। लेकर छत्तीसगढ़ स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेम सिंह साय टेकाम ने भी 15 अक्टूबर से स्कूल खोले जाने को लेकर कोई निर्णय नहीं लिया गया है, ऐसा खबर सामने निकल कर आ रही है। जी हाँ, बड़ी खबर आ रही है, कॉलेज खोलने के तारीखों पर हो गई है चर्चा। 1 नवंबर से 15 दिसंबर के बीच 4 तारीखों पर हो सकता है ऐलान। जी हाँ दोस्तों, बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है कॉलेज खोलने की तारीखों के लिए। या कॉलेज में पढ़ाई जल्द शुरू होने के आसार हैं। केंद्र सरकार ने राज्य शासन को अधिकार दे दिया है कि वे अपनी सुविधा व शर्तें के साथ कॉलेज व विश्वविद्यालय में पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। केंद्र से हरी झंडी मिलने के बाद इसकी कवायद शुरू कर दी गई है। जी हाँ, उच्च शिक्षा ने इस बारे में छात्रों से पूछा है कि कॉलेज कब खोलने चाहिए। इसके लिए 4 तारीखों का विकल्प दिया गया है। यह विकल्प नवंबर व दिसंबर के लिए है। छात्रों को 1 नवंबर, उसके बाद 20 नवंबर, उसके बाद 1 दिसंबर और 15 दिसंबर की तारीखें दी गई है। जी हाँ, इन तारीखों को एक ऑप्शन आता है, 4 ऑप्शन, तो किसी एक ऑप्शन पर क्लिक करना रहता है, तो जिस पर ज़्यादा वोट आएगा तो उसी डेट पर जो है कॉलेज शुरू कर दी जाएगी। तो ऐसा कुछ न्यूज़ सामने निकल कर आ रही है। यह विकल्प नवंबर और दिसंबर के लिए है दोस्तों, ठीक है। तो खबर आ रही है कि इसी फीडबैक के फॉर्म पर कॉलेज विश्वविद्यालय के शिक्षकों को भी भरना है। यहाँ तक कि कॉलेज प्राचार्य व कुल सचिव को भी कॉलेज खोलने पर अपनी राय रखनी होगी। आ रही है बड़ी खबर, जहाँ पर कॉलेज खोलने की जो तारीख है उस पर चर्चा की गई है और 1 नवंबर से 15 दिसंबर के बीच, और खबरें के अनुसार 1 नवंबर से 15 दिसंबर के बीच 4 विकल्प आएंगे तारीखों का, और जिस पर ज़्यादा फीडबैक मिलेगा तो उसी डेट पर जो है कॉलेज की शुरुआत कर दी जाएगी। तो ऐसा कुछ सामने न्यूज़ निकल के आ रही है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। स्कूल और कॉलेज खोलने को लेकर आई अपडेट के बाद चले चलते हैं अगली बड़ी खबर। जी अब बारी है छत्तीसगढ़ के किसानों को लेकर बड़ी खबर। जी हाँ, किसानों को धान के तीसरी किस्त देने की तैयारी शुरू, करोड़ कर्ज लेगी सरकार। तो चलिए किसान भाइयों, खबरें सामने निकल कर आ रही है। जी हाँ, किसानों को राजीव गांधी न्याय योजना के अंतर्गत धान देने की शेष की तीसरी किस्त देने सरकार एक हज़ार करोड़ रुपए कर्ज लेगी। इसके लिए रिजर्व बैंक मंगलवार को राज्य के फिक्स डिपॉजिट की नीलामी करेगा। जी हाँ, सीएम भूपेश बघेल घोषणा कर चुके हैं कि सरकार राज्य स्थापना दिवस के मौके पर यानी कि एक नवंबर को किसानों को तीसरी किस्त का भुगतान करेगी। सरकार अब तक किसानों को दो किस्त का भुगतान कर चुकी है। पिछली किस्त का भुगतान बीस अगस्त को किया गया था। इसके लिए भी सरकार को कर्ज लेना पड़ा था। इस वित्तीय वर्ष का यह पहला कर्ज था। अब दूसरी बार सरकार फिक्स डिपॉजिट की राशि नीलामी कर एक हज़ार करोड़ कर्ज ले रही है। इस बार भी किसानों को करीब तेरह सौ करोड़ राशि का भुगतान किया जाएगा। तो चलिए किसान भाइयों, इस तरह से आ रही है खबर। जी हाँ, छत्तीसगढ़ के लगभग उन्नीस लाख किसानों को धान की जो अंतर्राशि की जो तीसरी किस्त है उसको पेमेंट करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार को कर्ज लेगी। फिर उसके बाद एक नवंबर को आप लोगों के खाते पे धान की तीसरी किस्त यानी कि अंतर्राशि की तीसरी किस्त जमा की जाएगी। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आ रही है खबर। जी हाँ, चल रहा है प्रदेश में सघन कोरोना सर्वे अभियान, जहां पर कोरोना सर्वे बेहद है खास। सर्दी खांसी जैसे छह लक्षण मिले तो 24 घंटे के अंदर जांच कराना हो गया अनिवार्य। तो चलिए दोस्तों, जी हाँ, कोरोना के रोकथाम के लिए नया सर्वे फिर से शुरू हो गया है। इसकी बागडोर नगर निगम के हाथ में होगी। जी हाँ, इस सर्वे के निगम सीमा में घर घर जाकर सर्दी, खांसी, बुखार, सांस लेने में तकलीफ, शरीर में दर्द, दस्त या उल्टी होना और सूंघने या स्वाद लेने की क्षमता में कमी जैसे छह लक्षणों के आधार पर लोगों की लिस्ट बनाई जा रही है। यही नहीं, हर दिन सर्वे का डाटा फ्लो भी मेंटेन किया जा रहा है। अगर किसी परिवार में इस तरह के लक्षण वाले लोग मिले तो चौबीस घंटे के अंदर में कोरोना की जाँच करवाना अति अनिवार्य है। इतना ही नहीं, संबंधित व्यक्ति को घर पर आइसोलेट रहने का भी हिदायत दी जा रही है। जरूरत पड़ने पर स्टिकर भी लगाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, खबर के अनुसार सितंबर महीने में ऑक्सीजन की कमी से मरीजों की मौत होने के कारण ऑक्सीमीटर से जांच भी की गई है। अब नए फॉर्मेट में शरीर में दर्द, दस्त या उल्टी जैसे लक्षणों को भी जोड़ा गया है। सर्वे करने वाली टीमें में पहले से फॉर्मेट में दो लोगों को पाँच सौ घर की जिम्मेदारी सौंपी गई है। इस बार मितानिन और नगर निगम स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी भी घर घर जाकर दस्तक देंगे। शहर में करीब उन्नीस सौ कर्मचारी हर दिन सर्वे का काम कर रहे हैं। हाँ तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दूसरी बड़ी खबर, जी हाँ हम आपको बताते हैं, एक नवंबर से धान की खरीदी 20 क्विंटल प्रति एकड़ की मांग, 7 अक्टूबर को प्रदेश भर में किसान आंदोलन। जी हाँ दोस्तों, आ रही है बड़ी खबर किसानों को लेकर। रायपुर में भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली। इस बैठक में उनके साथ भाटापारा के विधायक शिवरतन शर्मा भी नजर आए। साय ने कहा कि अब किसानों के मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी जमीनी स्तर पर लोगों के बीच जाने वाली है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने केंद्रीय पूल में डेढ़ गुना अधिक चावल खरीदने की घोषणा की है। अब वे साठ लाख टन चावल खरीदेंगे। भाजपा का यह मांग करती है कि प्रति एकड़ कम से कम बीस क्विंटल धान प्रदेश सरकार खरीदे।
जी हाँ दोस्तों, तो वहीं इसके साथ ही साथ 7 अक्टूबर के दिन पार्टी प्रदेश भर में किसानों के मुद्दों को लेकर धरना प्रदर्शन करेगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में विष्णुदेव ने कहा कि हम मांग करते हैं प्रदेश में धान खरीदी 1 नवंबर से शुरू कर दी जाए। पिछले सीजन में धान का कुल पैसा अब तक किसानों के खाते पे नहीं आ पाया है। कांग्रेस टुकड़े टुकड़े में गांधी परिवार के स्मरण दिवसों पर भुगतान कर रही है। तो किसान भाइयों, जारी खबर के अनुसार आ रही है बड़ी खबर, 1 नवंबर से धान की खरीदी और 20 क्विंटल प्रति एकड़ की मांग को लेकर 7 अक्टूबर को प्रदेश भर के किसानों का होगा आंदोलन, भाजपा करेगी इसकी अगुवाई। तो चलिए दोस्तों, खबरों का सिलसिला को बरकरार रखते हैं। अगली बड़ी खबर हम आपको सुनाते हैं। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग में तेरह सौ चौरासी शिक्षक का पद पर निकली भर्ती और 5 से 8 नवंबर पर होगी लिखित परीक्षा। तो जानिए विस्तार से। जी हाँ, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग सहायक प्राध्यापक के लिए होने वाली परीक्षा की तिथि घोषित कर दी है। आयोग द्वारा उच्च शिक्षा विभाग में सहायक प्राध्यापक के रिक्त तेरह सौ चौरासी पदों के लिए 5 से 8 नवंबर तक लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। जी हाँ, लंबे समय से इस परीक्षा को लेकर अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे। आयोग के सचिव ने यह जानकारी देते हुए बताया कि इस परीक्षा की समय सारणी अलग से जारी की जाएगी। जी हां, आयोग के एक एक करके सभी लंबित भर्ती परीक्षाओं को आयोजित करने में जुट गया है। उच्च शिक्षा विभाग के असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों को भरने से कॉलेज के प्राध्यापकों को जो कमी है, कमी भी पूरी हो जाएगी। साथ ही इसके अलावा आयोग में अब पहली बार यहाँ प्रोफेसर की भर्ती की तैयारी भी चल रही है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे उच्च शिक्षा विभाग के करीब पाँच सौ पंचानवे प्रोफेसर की सीधी भर्ती के लिए प्रस्ताव मिलने के बाद प्रक्रिया शुरू की गई है। इन पदों के लिए प्रदेश भर से आवेदन मंगाए जाएंगे। इसके अलावा प्रथम और द्वितीय श्रेणी के करीब 400 पदों पर अधिकारियों की भर्ती भी होनी है। तो चलिए उम्मीद करते हैं खबर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कीजिए और आपने अभी तक हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए और घंटी वाला बटन को भी दबा के रखिएगा दोस्तों। और चलिए चलते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, नवरात्रि विशेष कोरोना इफेक्ट हम आप लोगों को बताते हैं। जी हाँ, नवरात्रि में महामाया का दरबार रहेगा बंद, ऑनलाइन दर्शन होंगे। जी हाँ दोस्तों, आ रही है खबर, इस नवरात्रि में महामाया रतनपुर का दरबार भक्तों के लिए बंद रहेगा। कोरोना महामारी के कारण भक्त इस बार महामाया देवी के दर्शन नहीं कर सकेंगे। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिले में फैलते कोरोना संक्रमण को देखते हुए मां महामाया मंदिर ट्रस्ट ने अधिकारियों और जिला प्रशासन के बीच हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि रतनपुर में हर साल नवरात्रि के दौरान हर दिन 20 से पच्चीस हजार लोग महामाया देवी के दर्शन करने आते हैं। यहाँ संख्या पंचमी, सप्तमी और अष्टमी के दिन और भी अधिक हो जाती है। जी हाँ, कोरोना संक्रमण को देखते हुए पिछले कई दिनों में इस बार देवी दर्शन होने या नहीं होने के संबंध में संशय की स्थिति बनी रही थी। सप्तमी के दिन हजारों की संख्या में बिलासपुर सहित आसपास के क्षेत्र के लोग रत्नपुर दर्शन करने के लिए आते हैं। और साथ ही खबर आ रही है, जिनकी रसीद कटी है उन्हें ही ज्योति कलश जलेंगे। जी हाँ, मंदिर ट्रस्ट और जिला प्रशासन के निर्णय में पूर्व जिनकी रसीद ज्योति कलश के लिए कट चुकी है उनको ही ज्योति कलश प्रज्वलित किए जाएंगे। अब आगे ज्योति कलश के लिए रसीद नहीं काटी जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वहीं दूसरी ओर प्रदेश भर में मास्क की अनिवार्यता, मुख्य सचिव ने दिए निर्देश। जी हाँ, प्रदेश में मास्क पहनना जरूरी कर दिया गया है। मुख्य सचिव आरपी मंडल ने माना कि जब तक कोरोना की वैक्सीन ईजाद नहीं हो जाती तब तक मास्क ही सबसे अच्छा विकल्प है। जी हाँ दोस्तों, मंडल कोविड से बचाने के लिए जन जागरूकता लाने के लिए वर्क प्लान भी बनवा रहे हैं। इससे राज्य और शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्र में लागू किया जाएगा। उनका मानना है कि जब तक वैक्सीन उपलब्ध नहीं हो जाती है तब तक यही तीनों उपाय प्रभावी रहेंगे। सार्वजनिक जगहों पर मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग की अनिवार्य कर दिया गया है। सभी नगरीय निकायों में इस व्यवस्था को लागू करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आ रही है खबर, आगामी तीन महीने में पड़ने वाली विभिन्न त्योहारों को देखते हुए इसका पालन अनिवार्य रूप से करना होगा। तो चलिए दोस्तों, वहीं दूसरी ओर छत्तीसगढ़ लेटेस्ट कोरोना अपडेट हम आपको बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ कोरोना अपडेट दो हज़ार छः सौ इक्यासी नए मरीज, कुल एक लाख पच्चीस हज़ार पाँच संक्रमितों की संख्या। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार दो हज़ार छः सौ इक्यासी नए मरीज मिली है। इसमें रायपुर के दो सौ सत्तर केस शामिल हैं। रायपुर के पाँच समेत प्रदेश के छत्तीस मरीज की मौत भी हुई है। वहीं पूर्व कलेक्टर व भाजपा के नेता कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जी हाँ दोस्तों, नए केस मिलाकर प्रदेश में मरीजों की जो संख्या है एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच पहुँच गई है, जबकि सैंतीस हज़ार आठ सौ सत्तावन एक्टिव केस हैं। अब तक संतानवे हज़ार सड़सठ मरीज स्वस्थ हो चुकी हैं, जिसमें पच्चीस हज़ार दो सौ बारह रायपुर के हैं। वहीं कोरोना संदिग्धों की खोज के लिए दो अक्टूबर से कोरोना सघन सामुदायिक सर्वे अभियान शुरू किया गया। सर्वे अलग अलग दल बनाए गए हैं। तो चलिए दोस्तों, खबर के अनुसार सर्वे दल घर घर में जाकर दस्तक देकर परिवारों के सदस्यों की संख्या और बीमारी के लक्षण के बारे में जानकारी इकट्ठी करेगी। हालांकि तो चलिए दोस्तों, इस तरह से कोरोना सघन सर्वे अभियान में भी लोग चूक रहे हैं और अपना बहाना बनाकर आनाकानी कर रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट के जारी निर्देश के अनुसार यह अनिवार्य कर दिया गया है। दोस्तों, आप लोगों से भी यही रिक्वेस्ट है, कोरोना सघन सर्वे अभियान में अपना हिस्सा जरूर से दीजिएगा और अपना कोरोना टेस्ट जरूर से कराइए।
तो चलिए दोस्तों, आप देख रहे थे Its chhattisgarh यूट्यूब चैनल के माध्यम से 7 अक्टूबर छत्तीसगढ़ की प्रमुख बड़ी खबरें। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों को शेयर कीजिए। और आपने अभी तक हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर से दबा दीजिएगा। Chhattisgarh related most important update हम इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।